नमस्कार, ABP Ganga के वेब बुलेटिन में आपका स्वागत है। मैं हूं पंकज सिंह गौर और आज बात करेंगे तीन बड़ी खबरों की। तो शुरुआत करते हैं सबसे बड़ी खबर से। आज सीतापुर में जिला पंचायत बोर्ड की समीक्षा बैठक हुई। इस समीक्षा बैठक में इकसठ अधिकारियों को आना था, तैंतीस अधिकारी उपस्थित हुए। जिला पंचायत के सदस्यों ने आज इस बैठक में उन्हें विकास कार्यों का आईना दिखाया, कई गंभीर आरोप लगाए। गड्ढा मुक्त सड़क से लेकर बिजली कर्मियों पर बरसे और ओडीएफ योजना को लेकर भी तमाम गंभीर आरोप लगाए। वहां पर खड़े होकर अधिकारी जिला पंचायत सदस्यों के आरोपों को सुनते रहे। जिला पंचायत की अध्यक्षा श्रद्धा सागर ने जिला पंचायत सदस्यों को विश्वास दिलाया कि वह उनके हक की लड़ाई लड़ेंगे। जिला पंचायत अध्यक्ष के प्रतिनिधि शिवकुमार गुप्ता ने कहा कि अब जिला पंचायत सदस्यों के हक को अधिकारियों को भी समझना पड़ेगा और उनके अधिकारों को भी समझना पड़ेगा, नहीं तो उनकी लड़ाई को वो आगे भी लड़ेंगे। आज जिस तरीके से जिला पंचायत समीक्षा बैठक हुई, उसमें कहीं ना कहीं आज एक समान एक हुंकार भरी गई। अध्यक्ष ने जिला पंचायत सदस्यों के साथ ये आज बताने का काम किया कि उनके साथ जिला पंचायत के सदस्य एक साथ खड़े हैं और वो उनके लिए किसी भी हद तक जा सकती हैं। अब हम बात करेंगे दूसरी बड़ी खबर की, जो महमूदाबाद विधानसभा क्षेत्र से जुड़ी हुई है, और जहां की भाजपा की विधायिका आशा मौर्य ने आज एक निर्माणाधीन पीएससी का निरीक्षण करने पहुंची। वहां पर उन्होंने जो प्रयोग में ईंटा आ रही थी वो पीला ईंटा पाई, जिसको हाथ से जब उन्होंने तोड़ा तो वो टूट गई, तो वो काफ़ी नाराज हुई। और विधायक आशा मौर्य ने ये भी कहा कि यहाँ पर जो आ, मसाला का प्रयोग हो रहा है वो भी मानक विहीन है। इसके अलावा वहाँ पर जो आ, फर्श बनाई जा रही है जिस पे पिलर खड़े किए जा रहे हैं, वहाँ भी मिलावट का काम हो रहा है, यानी मानक विहीन काम हो रहा है। इसको लेकर उन्होंने नाराज़गी जताई और संबंधित अधिकारियों को निर्देशित किया कि ये जो विकास कार्य हो रहे हैं मानक विहीन, इसको तत्काल दिखवाएं और इसको अभी से रोक लगाएं इस पर, नहीं तो इसको लेकर वो शासन में शिकायत करेंगी। अब तीसरी बड़ी खबर की बात करेंगे। आज मनरेगा दिवस मजदूरों ने मनाया और मजदूर संगठन किसान की नेत्री ऋचा सिंह की अगुवाई में विकास भवन पर धरना देकर मजदूरों ने मांग की तो जो हाजिरी उनकी लगाई जा रही है उसको न लगाई जाए, क्योंकि उसमें जो अशिक्षित मजदूर हैं उन्हें पता ही नहीं चलता है कि हाजिरी उनकी लग गई है या फिर नहीं। और चूँकि जो हाजिरी लगाई जाती है वो इंग्लिश में लगती है, उन्हें पता ही नहीं चल पाता है कि उनकी हाजिरी लग गई या नहीं लग गई। मजदूरों ने कहा कि दरअसल इसके अलावा भी कई समस्याएं हैं, खासकर वो सौ दिन का काम मांगती हैं तो उन्हें सिर्फ और सिर्फ चालीस दिन का काम मिलता है। भुगतान में भी लेट होता है, काफ़ी पुराना भुगतान हो जाता है और वो लोग मांग करती रहती हैं, लेकिन कोई सुनवाई नहीं होती है। तो मनरेगा मजदूर, जो मनरेगा दिवस था उस पर मजदूरों ने जिस तरीके से मनरेगा योजना को लेकर अधिकारियों को अपनी मांगों का ज्ञापन दिया, उससे कहीं ना कहीं ये साबित होता है कि मनरेगा के मजदूर मनरेगा योजना को लेकर परेशान हैं, उसका जो क्रियान्वयन हो रहा है वो सही ढंग से नहीं हो रहा है। किसान मजदूर संगठन की नेत्री ऋचा सिंह आज जो मनरेगा मजदूरों को लेकर हमेशा आंदोलन करती रहती हैं, इससे पहले उन्होंने बेरोजगारी भत्ता दिलाने का काम किया, उन्होंने आज फिर मजदूरों की अगुवाई की और चेतावनी दी कि यदि उनकी मांगों को न माना गया तो आगे चलकर एक बड़ा आंदोलन भी किया जा सकता है।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।